नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। Bihar एक ऐसा राज्य जो इतिहास से लेकर वर्तमान तक अन्य राज्यों के मुकाबले कई मायनों में अलग रहा है। Aryabhata से Chandragupta जैसे नाम Bihar से ही आते हैं। साथ ही Nalanda University का इतिहास तो आज विश्व प्रसिद्ध है। बेशक इतिहास के मामले में Bihar का कोई तोड़ नहीं है। देश की राजनीति हो या Chanakya नीति, Bihar की मिट्टी से ही निकलकर ये पूरे देश भर में फैली है। लेकिन बात जैसे ही विकास की आती है, Bihar पिछड़े राज्यों में शुमार हो जाता है। मगर यह सिलसिला ज्यादा दिनों तक नहीं जारी रहने वाला है, क्योंकि आने वाले समय में Bihar में कई ऐसे मेगा प्रोजेक्ट्स शुरू होने वाले हैं जो आने वाले समय में Bihar की तस्वीर बदल देंगे, जिनके बारे में आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। सबसे पहले है नालंदा इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम। साल 2018 में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने इस इंटरनेशनल स्टेडियम को बनाने का निर्णय लिया था। साथ ही इसकी नींव भी रखी गई थी। सबसे खास बात यह है कि पूरी तरह से कंप्लीट होने के बाद ये Bihar के क्रिकेटरों का घर होगा। ये क्रिकेट स्टेडियम इसीलिए भी बेहद ही खास है क्योंकि ये मोइनुल हक स्टेडियम के बाद Bihar का दूसरा ऐसा स्टेडियम होगा जो कि इंटरनेशनल खेलों को होस्ट कर सकेगा। साथ ही इसे ऑस्ट्रेलिया के सिडनी क्रिकेट ग्राउंड के तर्ज पर बनाया जा रहा है। इस स्टेडियम में लगभग चालीस हजार लोगों के बैठने की क्षमता होगी, जो कि 90 एकड़ के जमीन पर बन रही है। उम्मीद की जा रही है कि अगले साल यह स्टेडियम Bihar के खिलाड़ियों को मिल जाएगा। इस सूची में अगला है एम्स दरभंगा। साल 2015 में अरुण जेटली ने एम्स को बनाने का प्रस्ताव दिया था, जिसमें उन्होंने इस एम्स का निर्माण Bihar समेत कई अन्य राज्यों में किया था। हालांकि Bihar के दरभंगा एम्स को अप्रूवल साल 2020 में मिला। सेंट्रल टीम भी इस अस्पताल के निर्माण में लगातार प्रयासरत है, जो कि 75 एकड़ जमीन पर बनाने का काम किया जा रहा है। इसके बाद है श्री कृष्ण सेतु मुंगेर गया ब्रिज। यह एक रेल कम रोड ब्रिज है जो कि Bihar में मुंगेर के गंगा नदी के ऊपर बन रहा है, जो कि मुंगेर को उत्तरी Bihar के कई सारे जिलों से जोड़ने का काम करेगा। साथ ही Bihar में यह तीसरा रेल कम रोड ब्रिज बनने वाला है। मिली जानकारी के अनुसार इस ब्रिज की कुल लंबाई 3.75 किलोमीटर है, जिसका कंस्ट्रक्शन साल 2002 में शुरू हुआ था। हालांकि रेलवे का परिचालन इस पुल पर किया जा रहा है, लेकिन रोड का काम 19 सालों के बाद भी पूरा नहीं हुआ है। अप्रोच रोड का काम भी पूरा नहीं हुआ है, लेकिन उम्मीद यही जताई जा रही है कि जल्द ही इस रोड पर गाड़ियां दौड़ने लगेंगी। अगला है patna metro. Patna metro फिलहाल अंडर कंस्ट्रक्शन है। ये मेट्रो एक रैपिड ट्रांजिट सिस्टम है, जिसे ऑपरेट करने का जिम्मा patna metro के पास होगा। इस प्रोजेक्ट पर तेरह हजार करोड़ से ज्यादा का खर्च किया जा रहा है, जिसे पीपीपी यानी कि पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत बनाया जा रहा है।
साल 2011 में ही प्लानिंग कमीशन ऑफ इंडिया ने ही patna metro के निर्माण के लिए अप्रूवल दे दिया था, जिसमें तीन फेज में इसे बनाने का प्लान है। इस वक्त जोर शोर से काम चल रहा है और आने वाले समय में इस मेट्रो के बनकर ऑपरेशनल होने की उम्मीद भी जताई जा रही है। अगला है darbhangaaurangabaadexpressway। ये Bihar का पहला फोर लेन ग्रीनफील्ड एक्सप्रेसवे होने वाला है, जो कि औरंगाबाद से पटना होकर दरभंगा तक बनेगा। इस एक्सप्रेसवे के बन जाने से उम्मीद यही जताई जा रही है कि Bihar के किसी भी जिले से आप मात्र चार घंटे में पटना पहुंच सकेंगे। इसकी लंबाई लगभग 205 किलोमीटर बताई जा रही है और लगभग 7002 करोड़ रुपए का खर्च किए जाने का अनुमान है। ये औरंगाबाद के मदनपुर से शुरू होकर गया एयरपोर्ट के बगल से होकर जीटी रोड को कनेक्ट करेगा, जो कि भारतमाला परियोजना के तहत बनाया जा रहा है। इस एक्सप्रेसवे का काम शुरू हो जाने से आने वाले समय में बहुत सी सुविधाएं होंगी। अगला है kacchi dargahbidupur bridge। यह Bihar के पटना में कच्ची दरगाह को हाजीपुर के बिदुपुर से कनेक्ट करने वाला है, जो कि इसी साल पूरा होने की उम्मीद जताई जा रही है, जिसके बाद ये एक आसान रोडवे बना देगा। उत्तरी और दक्षिण भाग में नेशनल हाईवे को कनेक्ट करने का काम भी करेगा। साल 2016 में इस ब्रिज को बनाने की शुरुआत होने वाली है। यह ब्रिज 9.76 किलोमीटर का होने वाला है। इसके बन जाने के बाद महात्मा गांधी सेतु का लोड कम हो जाएगा। इसके अलावा इस प्रोजेक्ट के तहत अप्रोच रोड को भी बनाने का काम किया जाएगा। अगला है पटना से कोलकाता के बीच बनने वाला एक्सप्रेसवे। हाल ही में Bihar का पहला एक्सप्रेसवे पटना से कोलकाता के बीच बनाए जाने का अनुमान लगाया गया है। भारतमाला फेज टू में Bihar की जिन सड़कों को शामिल किया गया है उसमें अब एक्सप्रेसवे भी है। सबसे खास बात यह है कि ये पूर्वांचल एक्सप्रेसवे जैसा ही होगा। नितिन नवीन ने इसके आगे कहा था कि पटना में बन रहे रिंग रोड का काम भारतमाला के फेज वन के तहत चल रहा है। काम पूरा होने पर पूर्वांचल एक्सप्रेसवे के जैसी सड़कें पटना में भी देखने को मिलेगी। तो ये है Bihar के एक्सट्रीम मेगा प्रोजेक्ट्स, जिनमें इस वक्त या तो काम चल रहा है या फिर वो कंप्लीट होने की कगार पर है। इसके अलावा Ganga river front project, APJ Abdul Kalam centre, Nalanda international university, Mahatma Gandhi Setu parallel bridge, Patna ring road, Bihta airport redevelopment, Patna Muzaffarpur smart city, Bakhtiyarpur Tajpur bridge, Loknayak Ganga Path, Bihar film city, new Koilwar bridge शामिल है। Bihar के मेगा प्रोजेक्ट्स के इस वीडियो में आज के लिए बस इतना ही। तब तक के लिए धन्यवाद।